नमस्कार, इंडिया एक्सप्रेस में आपका स्वागत है। दिल्ली देहरादून इकोनॉमिक कॉरिडोर में भूमि अधिग्रहण में एक करोड़ रुपए प्रति बीघा के हिसाब से किसान मुआवजा मांग रहे हैं और भी काफी समस्याएं हैं। यूपी के शामली में धरना चल रहा है और किसानों ने साफ कहा है कि जब तक मांगे पूरी नहीं होंगी तब तक जमीन पर कब्जा नहीं देंगे। पिछले दिनों महिला किसानों ने बुटराडा में उस जमीन पर दोबारा अपना कब्जा ले लिया था, जिस पर प्रशासन ने काम शुरू करने के लिए अपना कब्जा लिया था। rakesh tikait धरने पर पहले दिन ही आ गए थे। अब रालोद ने भी समर्थन कर दिया है। 30 जुलाई को रालोद विधायक अशरफ अली, प्रसन्न चौधरी, भाकियू के जिला अध्यक्ष कपिल खाटियान पहुंचे और कहा कि जबरदस्ती जमीन पर कब्जा और काम शुरू नहीं करने दिया जाएगा। दूसरी तरफ एसडीएम विशु राजा ने चेतावनी जारी कर दी है कि जिन किसानों को मुआवजे का भुगतान हो गया है उनको जमीन छोड़नी होगी। उन्होंने कहा कि यदि कोई व्यक्ति कार्य में बाधा उत्पन्न करता है तो उसके विरुद्ध सख्त कार्रवाई की जाएगी। प्रशासन और किसानों के तेवर को देखते हुए टकराव की स्थिति बनने का डर है। हालांकि प्रशासन की ओर से वार्ता कर किसानों को समझाने की कोशिश हो सकती है। बागपत के टीकरी में तीन अगस्त को महापंचायत भी है, इसमें कोई बड़ा फैसला लिया जा सकता है। आपको बता दें कि शामली जिले में 22 गांवों के किसानों की 221 हेक्टेयर जमीन कॉरिडोर में जा रही है और अब तक 300 करोड़ रुपए का मुआवजा वितरित किया जा चुका है।